नमस्कार कक्षा 10 एक्सरसाइस 3.2 कोशन नमबर 3 का तीसरा भाग हम कर रहे हैं इसमें हमें बताना है कि यह जो रैखिक यूगम है इनके यह जो समी करने हैं इनके द्वारा बनाया गया रैखिक यूगम संगत है या असंगत है ठीक है बचो तो हम क्या करेंगे सबसे पहले हम इसमें निकालेंगे A1 बटा A2, B1 बटा B2 और C1 बटा C2 आईए देखते हैं ध्यान से देखना A1 कितना है 3 बटा 2 और A2 कितना है 9 तो 9 भी नीचे गुना हो जाएगा B1 कितना है 5 बटा 3 और B2 कितना है माइनस 10 माइनस 10 भी नीचे आजाएगा C1 कितना है 7 C2 कितना है 14 ठीक है बच्चो अब हम इसे हल करेंगे सबसे पहले देखेंगे इन में से क्या कुछ कट सकता है या नहीं कट सकता है देखे 3 के पाड़े में 3 एकम 3 और 3 तिया 9 कट जाएगा तो हमारे पास उपर बच गया 1 और नीचे बच गया 2 तिया 6 ठीक है यहां देखेंगे 5 से 10 कट जाएगा तो आगया 2 ठीक है उपर बच एक नीचे बच तीन कुना 2 6 साथ में माइनस भी है माइनस 6 ठीक है बच्चो C1 बटा C2 साथ एकम साथ साथ दूनी चोदा तो ही आगया 1 बटा 2 अब आप ध्यान से देखना कि A1 बटा A2 आया है 1 बटा 6 B1 बटा B2 आया है 1 बटा माइनस 6 C1 बटा C2 आया है 1 बटा 2 तो मैंने आपको पहले भी समझाया था कि A1 बटा A2 क्या B1 बटा B2 के बराबर है यह है 1 बटा 6 यह है 1 बटा माइनस 6 क्या 1 बटा 6 1 बटा माइनस 6 के बराबर होगा नहीं होगा तो इसका मतलब यह बराबर नहीं है और मैंने आपको पहले बताया था कि यदि A1 बटा A2, B1 बटा B2 के बराबर ना हो तो हम C1 बटा C2 को देखते ही नहीं है और इस condition को यदि हम table में देखते हैं तो हमें दिखता है कि A1 बटा A2, B1 बटा B2 के बराबर यदि नहीं है तो रिखाएं होती है प्रती छेदी, प्रती छेदी रिखाएं कैसी है इस प्रकार से एक दूसरे को एक बिंदू पे टच करने वाली और यदि प्रती छेदी रिखाएं है तो वो एक बिंदू पे टच करती है इसका मतलब उनका एक हल है और यदि एक हल है तो वो संगत्र यूगम होगा क्योंकि हमने पढ़ा था संगत्र यूगम होता है जिसका हल होता है तो हम यहां लिखेंगे एक अद्वित्य हल तो अतह दी गई समी करनो का रैखिक यूगम कैसा हुआ क्योंकि इसका हल है इसलिए यह रैखिक यूगम संगत्र है यदि इसका हल कोई नहीं होता तो यह रैखिक यूगम संगत्र नहीं होता ठीक है बच्चों आशा करता हूँ यह वीडियो आपको समझ आया होगा यदि ये समझ आया इसको लाइक जरूर कीजेगा धन्यवाद